प्रिय विद्यार्थी साथियों, जय हिंद। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर की परीक्षा परिणाम श्रृंखला में आपका हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि अभी तक बी.ए. सेकंड ईयर और बी.एससी सेकंड ईयर के परीक्षा परिणाम विश्वविद्यालय द्वारा घोषित क्यों नहीं किए गए और उन परीक्षा परिणामों के जारी होने की आगामी संभावित तिथि कौन सी हो सकती है। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। साथियों, बी.ए. और बी.एससी सेकंड ईयर के रिजल्ट आने में अभी थोड़ा वक्त और लग सकता है और इसका एक कारण है। क्या है कारण? आज के समाचार पत्र में इसके बारे में एक विस्तृत समाचार प्रकाशित हुआ है। उस तक पहुंचने के पहले आपको हम बताना चाहेंगे कि इस चैनल का उद्देश्य आपको यथासंभव सही और आपके लिए उपयोगी जानकारी देना ही है। चैनल का उद्देश्य न तो सनसनी फैलाना है और न ही धन कमाना है। साथियों, कुछ समय पहले हमने आपको एक जानकारी दी थी कि सेकंड ईयर के रिजल्ट 30 सितंबर तक आ जाएंगे, लेकिन अब तो 25 अक्टूबर हो गए। तो क्या वह जानकारी गलत थी? जी नहीं, वह जानकारी एक सूचना पर आधारित थी और वह सूचना भी विश्वविद्यालय के अधिकारियों के माध्यम से अखबारों में प्रकाशित हुई थी। फिर वह सूचना गलत कैसे सिद्ध हुई, अर्थात अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं आए, उसका कारण आज के इस वीडियो में आप जान पाएंगे। आज समाचार पत्रों में एक विस्तृत समाचार प्रकाशित हुआ है। आप दैनिक भास्कर के 25 अक्टूबर 2023 के इंदौर एडिशन में प्रकाशित इस खबर को देखिए। इस खबर में लिखा है कि सब गोलमाल है, यूनिवर्सिटी को रोकना पड़े बी.ए. व बी.एससी के रिजल्ट और छात्रों की परेशानी बढ़ी। जी हाँ, ये बी.ए. और बी.एससी सेकंड ईयर के रिजल्ट की बात इस समाचार में की जा रही है। इस समाचार के अनुसार यूनिवर्सिटी के रिजल्ट तैयार हैं। बी.ए. और बी.एससी सेकंड ईयर के रिजल्ट भी उन्होंने बना लिए हैं, लेकिन उसके बावजूद वो उसे घोषित नहीं कर पा रहे हैं। उसका क्या कारण है? उसका कारण है राष्ट्रीय शिक्षा नीति को ठीक से नहीं समझ पाना और पात्रता नहीं होने के बावजूद भी बी.ए. के छात्रों के द्वारा बीकॉम के विषय और बी.एससी के छात्रों के द्वारा ओपन इलेक्टिव विषयों को मेजर विषय के रूप में चुन लिया जाना है। इस तकनीकी गड़बड़ी के कारण रिजल्ट घोषित होने में कठिनाई हो रही है और एक दो ने नहीं बल्कि 3050 छात्रों ने गलत ढंग से विषय चुन लिए हैं और उनके कारण रिजल्ट बन जाने के बाद भी जारी नहीं हो रहा है।
यूनिवर्सिटी ने इस समाचार में कहा है कि इन 3050 छात्रों के प्रकरणों की जांच की जा रही है और विषय विशेषज्ञों से सलाह भी ली जा रही है। यदि सलाह के अनुसार ये विद्यार्थी क्राइटेरिया में आ जाते हैं तब तो ये पास हो जाएंगे, अन्यथा यदि ये पास हो जाते हैं तो भी चूंकि वो विषय चुनने का उनका अधिकार नहीं था, इस कारण उन्हें सप्लीमेंट्री आएगी। ये काफ़ी ही बड़ी परेशानी की बात है। अब सवाल यह है कि इन सब समस्याओं का समाधान करके यूनिवर्सिटी रिजल्ट कब तक जारी कर सकती है सेकंड ईयर का। इसी समाचार में यूनिवर्सिटी के एक अधिकारी के हवाले से एक बात कही गई है और उन्होंने कहा है कि हम रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं और रास्ता यदि निकल जाता है तो विद्यार्थियों का लाभ होगा और हम यह भी कोशिश करेंगे कि एक सप्ताह भर में रिज़ल्ट जारी कर दिए जाए। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि हम रास्ता निकाल रहे हैं और रास्ता निकालने के साथ ही साथ यह भी कहना है कि सप्ताह भर में रिज़ल्ट घोषित कर देंगे। अब सप्ताह भर में होते हैं सात दिन, आज हो गई पच्चीस तारीख और इस हिसाब से लगता है कि आ, सात दिन होंगे हमारे छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस और एक नवंबर को सात दिन पूरे हो जाएंगे। लेकिन साथियों, इस बीच में कुछ अवकाश भी हैं और आगे एक दो दिन, चार दिन का फ़र्क पड़ सकता है, तो हम ये मान सकते हैं कि नवंबर के प्रथम सप्ताह में इस समाचार पत्र में छपी खबर के अनुसार सेकंड ईयर के बचे हुए रिजल्ट यानी बी.ए. सेकंड ईयर और बी.एससी सेकंड ईयर के रिजल्ट आ सकते हैं। इस बीच में समस्या का यदि जल्दी ही समाधान हो गया तो रिजल्ट पहले भी आ सकते हैं और समाधान नहीं हुआ तो रिजल्ट आने में विलंब भी लग सकता है। अब आपके और हमारे पास प्रतीक्षा करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। आशा है इस जानकारी से आपकी चिंता दूर हुई होगी और आपको एक समाधान मिला होगा कि आपका रिजल्ट क्यों नहीं आया और कब तक आ सकता है। ऐसे ही वीडियो इस चैनल पर बनाकर अपलोड किए जाते हैं जिसमें विश्वविद्यालय से संबंधित नवीनतम जानकारी होती है, उच्च शिक्षा विभाग के नवीनतम प्रावधान दिए जाते हैं। यही नहीं, आपके करियर से संबंधित बातें भी इसमें होती हैं। नई नई वैकेंसीज और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के बारे में भी विस्तार से मार्गदर्शन दिया जाता है। साथ ही इसमें सामाजिक जागरूकता से संबंधित मुद्दे भी होते हैं, जैसे अभी 17 नवंबर 2023 को मध्य प्रदेश में विधानसभा की 230 सीटों के लिए चुनाव होने हैं, तो उसके लिए भी जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इस चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते हैं कृपया कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर उल्लेख कीजिए और यह भी बताइए कि किन बिंदुओं पर आपको मार्गदर्शन की और वीडियोस की आवश्यकता है, उसका उल्लेख भी कीजिए। अपने कॉलेज का नाम ज़रूर लिखिए ताकि हम जान सकें कि हमारे प्रयास कहाँ-कहाँ तक पहुँच पा रहे हैं। मुझे ये महत्वपूर्ण बात आप तक साझा करने का अवसर देने के लिए चैनल की संचालिका।
प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।